Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं जे डब्ल्यू एल के बारे में। J W L Jupiter Wagons Limited currently daily chart पर है। इस पर मैंने पहले भी आपको Video दिया था कि अगर ये वाला लेवल ब्रेकआउट होता है तभी बाइंग करिएगा, अदरवाइज एक अच्छा खासा सेलिंग देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है ये वाला लेवल जो कि इंपॉर्टेंट होने वाला है। और इसका ब्रेकडाउन करता है तो करीब करीब आपको four seventy five, four eighty तक के टारगेट मिनिमम मिल सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे तो ब्रेकडाउन आया पहले, जो यहाँ पर मोमेंटम दिया, एक अच्छा ब्रेकडाउन किया और वहाँ से अगर आप देखोगे तो करीब करीब फोर एटी नाइन के आसपास या फोर एटी एट के आसपास का इसने लो लगाया है। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये लेवल हिट करके गया जो कि इसका मेन सपोर्ट बनना था, इसीलिए एक ट्रेंड लाइन से मेंशन किया हुआ है। बाकी लेवल्स अगर आप देखो तो रेंज से मेंशन है। ये इसका इंपॉर्टेंट लेवल है क्योंकि अगर आप देखो तो जो रिजेक्शन आया था और ये वाला जो बाइंग है इसका लेवल ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है। ये डेफिनेटली स्लो तक आ गया था, लेकिन अगर हम देखें तो ये इसका मेन पॉइंट है जहाँ से एक बार सेलिंग स्टार्ट बाइंग स्टार्ट हुआ है और एक पॉइंट ये वाला है। तो इन दोनों पॉइंट्स को अगर आप एड ऑन करते हैं तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल निकल कर आता है जहाँ से बाइंग आ सकता है, तो इसलिए इसके नीचे मेंशन किया हुआ है। सेम चीज़ अगर हम अभी देखें तो क्या बाय कर लेना चाहिए? गलती से भी बाय करने का प्लान मत करिएगा अभी, जब तक इस लेवल के ऊपर ऊपर नहीं क्रॉस करता है तब तक गलती से भी बाय मत करिएगा। ये जो मोमेंटम है पाँच छः परसेंट का भले ही यहाँ पर हो सकता है, तो वो यहाँ पर भी हुआ था, ऐसा कुछ नहीं है कि फर्स्ट टाइम हो रहा है। यहाँ पर भी ये मोमेंटम था, इस पॉइंट के आसपास भी ये मूव था, ठीक है। लेकिन जब तक कोई भी बाइंग कन्फर्मेशन नहीं दिख जाता है तब तक अगर आप बाय कर रहे हैं किसी भी लेवल पर तो आप बहुत बुरा फंस सकते हैं यहाँ पर। तो फिलहाल के लिए बाइंग अवॉइड करना चाहिए। रिवर्सल डेफिनेटली बहुत अच्छा दिख रहा है और इंपॉर्टेंट लेवल से रिवर्सल दिया है, तो चांसेस हैं कि स्टॉक ऊपर जा सकता है, लेकिन फिर भी कंफर्मेशन का वेट करिए। अगर ये वाला लेवल ब्रेकआउट करता है तो ही यहाँ पर बाइंग प्लान करना चाहिए, नहीं तो यहाँ पर इसको अवॉइड करिए। आने वाले टाइम में इसमें फिर से करेक्शन देखने के लिए मिल सकता है और अगर इस बार ये लेवल ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हुआ तो अब ये वाला सपोर्ट नहीं लेगा, डायरेक्टली स्टॉक आपको 425 तक के टारगेट्स दिखा सकता है और एक अच्छा खासा करेक्शन हो सकता है। बाकी अगर हम इसका वीकली चार्ट देखें, ये तो जहाँ से स्टॉक ने स्टार्ट किया था, जहाँ से मतलब मोमेंटम स्टार्ट हुआ था, वहाँ से अगर आप इसका टॉप देखोगे और अभी जो करेक्शन आया है वो अगर आप करेक्शन देखेंगे तो करीब करीब 50% के आसपास का करेक्शन है और 50% के बाद स्टॉक सपोर्ट ले रहा है। तो अगर ये वाला लेवल अभी फिर से ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हुआ सेकंड टाइम में तो फिर एक अच्छा खासा आपको सेलिंग देखने के लिए मिल सकता है। बाकी अभी बाइंग की बात करें, सेम लेवल्स हैं, मार्क करके रखिए इनको, अगर ब्रेकआउट मिलता है तभी हम बाइंग प्लान यहाँ पर कर सकते हैं, जो कि शॉर्ट टर्म और मिड टर्म दोनों के लिए हो सकता है। ऐसे किसी भी स्टॉक पर अगर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। Video पसंद आता है Video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.